नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वृश्चिक राशि वालों, आपके जीवन की महत्वपूर्ण भविष्यवाणी, आपकी विशेषताएँ, आपकी कमजोरी, आपके जीवन से दुखों का अंत कब होगा, और इसके साथ ही आज हम ये भी जानेंगे कि आपकी भावनाओं की कदर कब होगी। तमाम बातें जारी है, वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। वृश्चिक राशि, जिनका प्रतीक चिन्ह एक बिच्छू का है। अब बिच्छू का मतलब आप जैसे जैसे बड़े होते हैं, विकसित होते हैं, वैसे ही आप उच्च यानी उच्चतम स्तर को छूने वाले बन जाते हैं। आप कभी-कभी खतरनाक भी होते हैं। वैसे बाहर से भले ही आप कड़क दिखें, पर अंदर से सॉफ्ट होते हैं। वैसे रंग बदलू भी होते हैं। समय के अनुसार खुद को चेंज करना आप जानते हैं। हालाँकि जल्दी आप किसी को चोट नहीं पहुंचाते, शांत रहते हैं, अपने जीवन में खुश रहने वाले होते हैं। पर अगर कोई धोखा दे तो फिर बदले की भावना दिल में बैठ कर जाती है। मौका मिलते ही एक बार डंक जरूर लगाएँगे। वैसे आप में उत्साह खूब होता है, शक्तिशाली होते हैं और बड़ी से बड़ी समस्याओं का भी डटकर मुकाबला करते हैं। तो वृश्चिक वाले जो होते हैं, आपका व्यक्तित्व चुंबकीय होता है। आपके आकर्षण की वजह से लोग आपको मुड़ मुड़ कर देखते भी हैं। आप बड़े बुद्धिमान होते हैं, अच्छा बोलते हैं, लोगों को आपका बोलना अच्छा लगता है और ये आपके लिए बहुत आसान है कि आप हर किसी को अपने तरफ घुमा लें। यानी बड़े से बड़े काम आप चुटकियों में कर सकते हैं, करवा सकते हैं अपनी वाणी के दम पर। वैसे आप भावुक होते हैं, वफादार होते हैं, एक अच्छा लव लवर भी होते हैं, एक अच्छा साथी होते हैं और जब तक कि आपके भावनाओं को कोई आहत ना करे, आप उनके लिए बहुत अच्छे से निभाते हैं रिश्ते। कमजोरी, सबसे बड़ी कमजोरी यह है कि आपके अंदर साहस का भंडार है, बहुत साहसी है, लेकिन कभी भी किसी पर सीधे हमले नहीं करते, सामने से जवाब देना नहीं चाहते। आप अपने लक्ष्य को पाने के लिए पहले योजनाएँ बनाएँगे, फिर आगे बढ़ेंगे। कभी-कभी जोड़ तोड़ करने वाले, कभी जुनूनी, कभी अविश्वासी, कभी जिद्दी भी हो जाते हैं, पर होते हैं बड़े दिलचस्प। अब वृश्चिक वाले जो होते हैं, अगर इनके हम लाइफ स्टाइल, शारीरिक संरचना की बात करें तो बहुत तीखे नैन नक्श वाले, थोड़े से आवाज़ में भारीपन, आंखें मुंदी हुई खूबसूरत और इनके ओठ थोड़े पतले होते हैं, बालों का रंग थोड़ा सा ब्राउन पन लिए हुए हो सकता है, गाल थोड़ी सी हड्डियां चपटी होती है और माथा चौड़ा होता है। और वैसे इनकी जो तुलना है ना, बॉडी के तुलना में हाथ थोड़े छोटे होते हैं। वैसे आत्मविश्वास से भरपूर होते हैं, गंभीर होते हैं, शांत होते हैं और बेमतलब के आडंबर में कभी नहीं पड़ते।
अगर इनके हम जो वृश्चिक वाले हैं, इनके लिए जो आँखें हैं ना इनकी, वो खूबसूरत होती है। अब हम अगर जानें कि वृश्चिक राशि वाले कौन से नक्षत्र में पैदा हुए हैं और उनके जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। देखिए, वृश्चिक नक्षत्र, जो वृश्चिक राशि है उसमें, उनमें तीन नक्षत्र के अंतर्गत वृश्चिक राशि आते हैं, विशाखा नक्षत्र, अनुराधा नक्षत्र और ज्येष्ठा नक्षत्र। अगर आपका जन्म विशाखा नक्षत्र में हुआ है और वृश्चिक राशि के हैं आप, तो आपका जो स्वामी है वो गुरु है, यानी विशाखा नक्षत्र के स्वामी गुरु है। तो आप धार्मिक जीवन ज़्यादा व्यतीत करेंगे, कभी-कभी थोड़े से घमंडी होंगे और थोड़े से कभी-कभी स्वार्थी होते हैं। लेकिन अगर आपका जन्म अनुराधा नक्षत्र में हुआ है, आप वृश्चिक वाले हैं, तो अनुराधा नक्षत्र का स्वामी शनि है। तो ये नक्षत्र सारे नक्षत्रों में सबसे बढ़िया और खूबसूरत नक्षत्र है। इनमें अभिमान नहीं होता, इनके पास जीवन में सब कुछ होता है, आसानी से सफलता भी पाते हैं, योजना अनुसार काम करते हैं और थोड़े से सन्यासी प्रवृत्ति के होते हैं। इनका व्यवहार बहुत अच्छा होता है, वैसे थोड़े से जिद्दी भी होते हैं। ज्येष्ठा नक्षत्र वाले वृश्चिक वाले कैसे होते हैं? देखिए, ज्येष्ठा नक्षत्र का स्वामी बुध है, तो ये थोड़े से कभी-कभी अव्यवस्थित चित्त वाले हो जाते हैं, कभी-कभी निराशावादी होते हैं और बड़े-बड़े मामलों में कभी-कभी फंस जाते हैं अपने ही कारण, और ज़्यादातर ये दुखी रहते हैं। शारीरिक, सामाजिक दोनों ही तकलीफ इनको, इनके हिस्से ज़्यादा आती है। अब हम जानते हैं इनके बारे में कुछ खास बातें। देखिए, वृश्चिक वाले जो होते हैं ना, बिच्छू का चिन्ह, प्रतीक चिन्ह है, तो थोड़े से यहाँ पे जिद्दी होते हैं, गंभीर होते हैं, निडर होते हैं, भावुक होते हैं। आमतौर पर इनको आप हल्के में नहीं ले सकते, अपने शर्तों पर जीवन जीते हैं, भाग्य अपने नियंत्रण में रखते हैं और इनके अंदर क्या चल रहा है वो आप कभी नहीं जान सकते जब तक कि ये आपको बताना ना चाहे। आप लाख चाह लो। वैसे ये दूसरों को जानने के मामले में बड़े गंभीर होते हैं, चाहते हैं कि दुनिया के हर सवाल के जवाब इनके पास हो, हर किसी के बारे में इनके पास तमाम तरह की बातें हों। खोजी इंसान होते हैं, परत दर परत रहस्य खोलते चले जाते हैं। वैसे कभी-कभी बेशर्मी भी होते हैं, क्योंकि ये अपने काम को करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं और कभी-कभी खुद वृश्चिक वाले अपने लिए ही विनाशकारी साबित हो जाते हैं। वैसे मेहनत से घबराते नहीं और अगर किसी बात का बुरा लग जाए तो चुप हो जाएंगे, अकेलापन सा महसूस करने लगते हैं। किसी भी तरह की इनके बारे में कोई जांच परख इन्हें पसंद नहीं आता और थोड़ा सा भी अगर किसी तरह का विश्वासघात की भनक लग जाए तो ये सावधान हो जाते हैं।
बहुत वफादार होते हैं दोस्त के मामले में, अच्छे से रिश्ते निभाते हैं, लेकिन खतरनाक दुश्मन भी होते हैं। बदला लेने की इच्छा इनको एकदम से अलग बना देती है। रहस्यमयी नज़रें इनके आसपास के लोगों को सम्मोहित करने वाली होती है। मिलनसार होते हैं, ऊर्जावान होते हैं, अवसर का लाभ उठाने वाले होते हैं और इनके जैसा दूसरा नहीं होता। वैसे जो वृश्चिक वाले होते हैं, हमेशा आगे बढ़ते रहना इन्हें अच्छा लगता है। प्यार के मामलों में थोड़े भावुक होते हैं। प्यार को भूलना इनके लिए बहुत मुश्किल होता है। वैसे शारीरिक और भावनात्मक पहलू इनके लिए बहुत ही ज़्यादा सहज होता है पता करना कि इनका साथी क्या चाहता है। इनके अंदर चुंबकीय आकर्षण होता है। कभी-कभी ये तड़क भड़क और सच्चे प्यार में भेद नहीं कर पाते और शायद कभी-कभी इसी कारण ये धोखा भी खा जाते हैं। तो ये तो थी वृश्चिक वालों के जीवन के बहुत सारे पहलू। अब हम बात करेंगे आपके जो जीवन में दुखों का अंत कब होगा। देखिए वृश्चिक वालों, कुछ मामलों में जैसा हमने आपके बारे में बताया कि आप एकदम से कभी-कभी भावनाओं में बह जाते हैं, कभी कठोर हो जाते हैं, कभी किसी को आ, किसी की बातों को आप ज़्यादा तवज्जो नहीं देते हैं। तो कभी-कभी चीज़ों को हालातों के अनुसार खुद को ढालना चाहिए आपको। आपके जीवन में दुख आएगा ही नहीं। अगर आप चीज़ों से समझौता कर लेते हैं तो दुख नहीं आएगा, लेकिन यहाँ समझौता नहीं कर पाने के कारण आप ज़्यादा परेशानी में पड़ जाते हैं। तो इसको आपको समझना होगा। दूसरी बात, आप होते हैं बहुत टैलेंटेड, बहुत ज़्यादा ऊर्जावान और आपके सकारात्मक गुण भी आपके अंदर इतने होते हैं कि जैसे आप में सकारात्मक गुण क्या होता है, आपका कॉन्फिडेंस बहुत होता है। तो इस कॉन्फिडेंस को सही जगह पे लगाइए। आपका चुंबकीय गुण जो है, तमाम कार्यों को आप आसानी से दूसरों से पूरी करवा सकते हैं। आप अच्छे कूटनीतिज्ञ होते हैं, तो इस पर फोकस कीजिए, ना कि अलग सी चीज़ों पर। लोगों को जानने पहचानने की इच्छा जो है उसको हटाकर अगर आप सही दिशा में आगे बढ़ जाते हैं तो सफल होना ज़्यादा अच्छा आसान हो जाएगा। नकारात्मक पक्ष से हटिए। क्रूर होना, अभिमानी होना, ये सभी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं गलत जगह ले जा रहा है, तो इनसे निकलिए बाहर और जलन की भावना बिल्कुल भी ना रखें। वैसे आप जो दृढ़ इच्छा शक्ति के मालिक हैं उस पर कायम रहिए और जीवन की तमाम परेशानियां समाप्त हो जाएगी। आपका भाग्यशाली दिन मंगलवार, भाग्यशाली संख्या नौ अठारह सत्ताईस छत्तीस पैंतालीस, भाग्यशाली रंग लाल और भाग्यशाली स्टोन मूंगा है। और आप बस जो आपके स्वामी ग्रह हैं वो मंगल हैं। तो हम आपसे विदा लेते हैं, धन्यवाद।